दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको मालूम है कि हम हर मैच के बाद मैच से जुड़ी रिव्यू को लेकर आपके बीच आते हैं और उस बारे में कुछ बातें करते हैं। इसी कड़ी में आज की इस वीडियो में हम IPL 2024 के सत्ताईसवें मैच के बारे में बताएंगे जो कि खेला गया पंजाब किंग्स और RAJASTHAN ROYALS के बीच में। लेकिन इस मैच के बारे में बताने से पहले आपसे कुछ सवाल सबसे पहले कर लेते हैं। और सवाल ये है कि क्या आपको लगता है कि IPL 2024 का यह मुकाबला जो कि होने वाला है, इस मुकाबले में RAJASTHAN ROYALS की टीम या आईपीएल का खिताब जीत पाएगी या नहीं? क्योंकि हाल के दिनों में जिस तरह से RAJASTHAN ROYALS ने मुकाबले खेले हैं, बता दें कि अब तक RAJASTHAN ROYALS ने IPL 2024 में छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें पाँच में जीत दर्ज की है। और इस हिसाब से और अभी तक पॉइंट टेबल में भी RAJASTHAN ROYALS टेबल टॉपर है। ऐसे में लग रहा है कि RAJASTHAN ROYALS यह मुकाबला जीत जाएगी और शायद 2008 का जो उनका इतिहास है वह दोहरा पाएगी और एक बार फिर 2024 में यह मुकाबला अपने नाम कर लेगी। लेकिन इस पर आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है, क्या RAJASTHAN ROYALS यह मुकाबला जीत पाएगी इस साल या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए अब वीडियो पर ही आ जाते हैं। बता दें कि IPL 2024 का सत्ताईसवां मुकाबला जो कि पंजाब किंग्स और RAJASTHAN ROYALS के बीच पंजाब किंग्स के होम ग्राउंड मुल्लानपुर स्टेडियम में खेला गया। इस मुकाबले में टॉस RAJASTHAN ROYALS ने जीता था और उसने गेंदबाजी करने का चुना और यानी कि न्योता दिया पंजाब किंग्स को पहले बल्लेबाजी करने के लिए। बता दें कि पंजाब किंग्स में कुछ बदलाव देखने को मिले थे। कप्तान शिखर धवन टीम का हिस्सा नहीं थे। शिखर धवन पंजाब किंग्स के लिए बतौर ओपनर की भूमिका में भी नजर आते हैं। ठीक इसी तरह RAJASTHAN ROYALS के भी ओपनर जोस बटलर टीम का हिस्सा नहीं थे और टीम की तरफ से नहीं खेले थे। अगर आप यह मुकाबला देख रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि कैसे काफ़ी लो स्कोरिंग मुकाबला रहा, लेकिन इसके बावजूद जो मज़ा इस मुकाबले में देखने को मिला ये ये काफ़ी बहुत ज़्यादा ही अच्छा था, क्योंकि लो स्कोरिंग मुकाबले होने के बावजूद कैसे जिस तरह से यह मुकाबला आखिर तक गया और RAJASTHAN ROYALS की टीम आखिर तक भिड़ते दिखी, यहीं दूसरी ओर पंजाब किंग्स भी आखिर तक लड़ते दिखी कि यह मुकाबला कभी राजस्थान की झोली में जा रहा था, कभी पंजाब की झोली में जा रहा था। चलिए बात करते हैं पूरे मुकाबले के बारे में, कैसे मुकाबला जो है सो खेला गया और अंत तक कैसे रोमांच भरे मुकाबले में RAJASTHAN ROYALS ने जीत दर्ज की। तो बता दें कि पंजाब किंग्स जब पहले बल्लेबाजी करने आए तो उसके सलामी बल्लेबाज अथर्व ताइडे और जॉनी बेयरस्टो, शुरुआत दोनों खिलाड़ियों की उतनी अच्छी नहीं रही। दोनों खिलाड़ी, दोनों सलामी बल्लेबाज महज 15-15 रन जोड़ करके पवेलियन का रास्ता नाप लिया। प्रभसिमरन सिंह 10 रन बनाए इस मैच में कप्तानी कर रहे सैम करन इस मुकाबले में महज 6 रन बनाए। जब आप मुकाबले देख रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि तुरंत तुरंत पंजाब किंग्स की बल्लेबाजी लाइनअप जो है सो गिरते जा रही थी, यानी कोई भी बल्लेबाज ढंग से टिक करके मुकाबला नहीं खेला और लगातार अपना विकेट गंवाते गया गंवाते गया। नतीजतन यह मुकाबला जो है सो पंजाब किंग्स इस मुकाबले में कुछ अच्छा स्कोर नहीं कर पाई। इसके बाद फिर विकेट कीपर जितेश शर्मा आते हैं, जिन्होंने इस मुकाबले में एक सम्मानजनक पारी खेली, उनतीस रन बनाई।
शशांक सिंह जो कि पिछले मैच के हीरो रहे, इस मुकाबले में महज नौ रन ही बना सके और अपना विकेट कैच आउट के जरिए गवा गवा दिया। लियम लिविंगस्टन ने एक छोटी पारी खेली, इक्कीस रन की पारी, लेकिन इस मुकाबले में जिस खिलाड़ी ने सबसे अच्छी पारी खेली वह रहे आशुतोष शर्मा। इस खिलाड़ी ने 16 गेंदों में 31 रन जोड़े अपनी टीम के लिए और उन्हीं की मदद से टीम थोड़ी बहुत कुछ अच्छी आ, आ, अच्छे रन जो है सो स्कोर बोर्ड पर बना पाई। इन खिलाड़ियों की मदद से पंजाब की पूरी टीम महज एक रन बना सकी आठ विकेट के नुकसान पर। जब जब पहली इनिंग खत्म हुई तो ऐसा लगा कि राजस्थान ने पहले गेंदबाजी करके काफ़ी अच्छा निर्णय लिया और पूरी टीम को बड़े ही कम स्कोर पर समेट दिया। लेकिन जब सेकेंड इनिंग शुरू हुई और RAJASTHAN ROYALS ने जब बल्लेबाजी किया, शुरू किया, तब पता चला कि किस तरह से ये पिच ही काफ़ी स्लो है, क्योंकि राजस्थान के बल्लेबाजों से भी रन्स बनते हुए देखे नहीं गए और यह टीम काफ़ी लास्ट तक जीत जीती और स्ट्रगल करती रही। अगर बात करें RAJASTHAN ROYALS के खिलाड़ियों के कि किस तरह उन्होंने इस मुकाबले में रन्स बनाने के कारनामे किए हैं, तो हम आपको बता दें कि इस मुकाबले में यशस्वी जायसवाल का बल्ला थोड़ा चला, उसने उनचालीस रन बनाई अपनी टीम के लिए। लेकिन इस दौरान जब आप यशस्वी जायसवाल को बल्लेबाजी करते देख रहे होंगे तो उन्हें उतना कॉन्फिडेंट उन पर आप नहीं देख रहे होंगे। आसानी से जो है सो अपना विकेट जो है सो कैच आउट के जरिए थमा दिए और पवेलियन का रास्ता नाप लिया। यानी कि अभी तक आप नहीं कह सकते हैं कि यशस्वी जायसवाल अपने उस फॉर्म में आए हैं जिस फॉर्म में वह पिछले साल हमें देखने को मिले थे। और ये कहीं ना कहीं RAJASTHAN ROYALS के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती होगी अगर RAJASTHAN ROYALS को यह मुकाबला जीतना है तो। इस मुकाबले में बताओ सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल का साथ देने आए थे तनुष कोटियन। बता दें कि इस खिलाड़ी ने पहली बार बतौर सलामी बल्लेबाज अपना प्रदर्शन किया था। इससे पहले मुश्किल से वह आठवें नंबर पर बल्लेबाजी किए हैं टी ट्वेंटी के इतिहास में। इस खिलाड़ी ने भी 24 रन जोड़े और जिस तरह से छोटा स्कोर को चेज करना था तो स्टार्टिंग में ही सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल उनचालीस रन बना चुके थे, कोटियन 24 रन बना दिए थे। ऐसे लग रहा था कि टीम बड़े ही आसानी से यह मुकाबला जीत रही है, लेकिन जब बीच में लगातार विकेट गिरते गए RAJASTHAN ROYALS की, तब एक वक्त ऐसा लगा कि पंजाब किंग्स ने इस मैच पर बढ़त बना ली है। खास करके सैम करन की शानदार गेंदबाजी के दम पर सैम करन ने इस मुकाबले में अच्छी गेंदबाजी की और अंत तक लगा कि यह मुकाबला जो है सो सैम करन पंजाब RAJASTHAN ROYALS से खींच करके अपनी झोली पर यह जीत डाल लेगी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अगर विकेट की बात करें RAJASTHAN ROYALS की कि कैसे गिरी तो हम आपको बता दें, सं, संजू सैमसन जब आउट हुए तब टीम का स्कोर नवासी रन था। उसके बाद 113 रन के स्कोर पर टीम टीम का चौथा विकेट गिरा। फिर तुरंत 115 रन के स्कोर पर टीम का पांचवां विकेट गिरा। फिर 136 रन पर छठा विकेट और 138 रन पर सातवां विकेट। इसके बाद से लगा कि टीम की कमर टूट चुकी है, एक बड़ी अच्छी बैटिंग लाइनअप जो थी वह ध्वस्त हो चुकी है। अब अब यह मुकाबला जो है सो पंजाब किंग्स के झोली में जाने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और सिमरन हेटमायर की ताबड़तोड़ पारी, जो कि 10 गेंदों पर 27 रन की पारी थी, उसके दम पर RAJASTHAN ROYALS ने यह मुकाबला जीत लिया। बता दें कि RAJASTHAN ROYALS ने महज एक गेंद बचे रहते हुए, यानी कि 19 ओवर 5 गेंदों में यह मुकाबला जीता। तो दोस्तों, कुछ इस तरह RAJASTHAN ROYALS ने मुकाबला जीता और RAJASTHAN ROYALS का IPL 2024 के खेले गए छठे मुकाबले में लगातार यह पांचवा जीत है। और इसी के साथ RAJASTHAN ROYALS टेबल टॉपर भी बन चुकी है। लगातार RAJASTHAN ROYALS और kkr में टेबल टॉपर की लड़ाई चल रही है, लेकिन ज़्यादातर RAJASTHAN ROYALS टेबल टॉपर पर दिख रही है और उनके जो प्रदर्शन है वो भी काफ़ी शानदार दिख रहे हैं इस आईपीएल। ऐसे में फैंस और क्रिकेट एक्सपर्ट का मानना है कि RAJASTHAN ROYALS इस IPL 2024 में बहुत ही फेवरेट होने वाली है इस खिताब जीत के लिए। खैर, इस पर आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि RAJASTHAN ROYALS IPL 2024 का खिताब जीतने जा रही है या जीत सकती है या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा। शुक्रिया।